हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं रोहित और आप देख रहे हैं अपना यूट्यूब चैनल। गाइस, आज हम इट्सी के बारे में एक फीचर्स एक फीचर है उसके बारे में हम बात करेंगे। उस फीचर का क्या मतलब है, जैसे आप किसी कॉम्पिटिटर के स्टोर को चेक करते हो तो वहाँ पे एक ऑप्शन आपको यहाँ मिलता है सेल्स का। यहाँ पे क्लिक करके आप चेक कर सकते हो उस कॉम्पिटिटर के लाइक सोल्ड आउट प्रोडक्ट्स को। जैसे एक सपोज कीजिए मैंने एक कॉम्पिटिटर का स्टोर ओपन कर रखा है और मैं सिंपल यहाँ पे 877 सेल्स है इस पर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे इनके जो भी प्रोडक्ट हैं जो सोल्ड आउट हो चुके हैं वो सारे मुझे यहाँ पे दिखेंगे कि कौन-कौन से प्रोडक्ट सोल्ड आउट हुए हैं। Got it. But अगर आप अपने स्टोर में इस चीज़ को हाइड करना चाहते हैं कि आपका जो कॉम्पिटिटर है आपके स्टोर को चेक करके ये ना पता कर पाए कि आपके प्रोडक्ट कौन-कौन से सोल्ड आउट हो चुके हैं, वो चीज़ें अगर आप हाइड करना चाहते हैं तो सिंपल आपको क्या करना है, आपको इट्सी के अपने डैशबोर्ड में जाना है। सिंपल डैशबोर्ड में जाने के बाद आपको सेटिंग्स में जाना है। सेटिंग्स में जाने के बाद आपको ऑप्शंस पे क्लिक कर देना है। ऑप्शंस में आने के बाद आप यहाँ पे देखेंगे, यहाँ पे शॉप ऑप्शंस आ रहे हैं। यहाँ पे सबसे नीचे आने पे आपको दिखेगा सोल्ड लिस्टिंग्स। Got it. यहाँ पे आप पढ़ेंगे want shoppers able to see these, मतलब जो खरीदने आए हैं प्रोडक्ट को वो क्या उनको सोल्ड लिस्टिंग्स दिखनी चाहिए जो मतलब सोल्ड आउट हो चुकी है। श्योर शो देम, अगर आप यह ये टिक करके रखेंगे तो उनको शो होगी। अगर आप इसको यहाँ कर देते हैं नो हाइड देम और इसको सेव कर देते हैं तो फिर आपके स्टोर के अंदर ये ऑप्शन नहीं आएगा। जैसा ये जो सेल्स का ऑप्शन आ रहा है ये डिसेबल रहेगा। यहाँ से क्लिक करके कोई भी आपकी सेल्स जो प्रोडक्ट सोल्ड आउट हो चुके हैं वो चेक नहीं कर पाएगा। सिंपल ये डिसेबल रहेगा ऑप्शन और ये जो इस पे क्लिक करने पे अभी रिडायरेक्ट हो रहे हैं प्रोडक्ट्स पे वो पेज नहीं शो होगा। सो गाइज ऑलवेज आप इस चीज़ को हाइड करके रखिए क्योंकि आपके जो कॉम्पिटिटर है वो ऑलरेडी चेक करते रहते हैं कि कौन-कौन से प्रोडक्ट पे सेल आ रही है, कौन से पे नहीं आ रही। तो इससे बेस्ट तरीका नहीं हो सकता। अभी जाके इस सेटिंग को अनेबल कर लीजिए एंड इस चीज़ को हाइड कर लीजिए। सो गाइज अगर ये वीडियो अच्छा लगा तो आप अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर सकते हैं, लाइक कर सकते हैं, कमेंट कर सकते हैं एंड आप हमारा इट्सी मास्टरी कोर्स को भी ज्वाइन कर सकते हैं। अभी एनरोलमेंट चालू है, नीचे गए, नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन में नंबर्स हैं, उन पे कॉल कर सकते हैं और मुझे इंस्टाग्राम पे मैसेज कर सकते हैं और मेरे साथ one to one live Etsy mastery course को ज्वाइन कर सकते हैं। तो गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, see you.